दोस्तों 23 दिसंबर को आप सभी को पता होगा कि चार ऐसी सीटें थी जहां पर विधानसभा के उपचुनाव हुए थे, जिसमें से पहली हमीरपुर सीट थी और दूसरी जो है छत्तीसगढ़ की दंतेवाड़ा सीट थी और तीसरी जो है केरल की जो है पाला सीट थी। वहीं चौथी जो है त्रिपुरा की एक सीट थी, जिसको लेकर के आप सभी को मैंने इससे पहले दो ऐसी सीटें थी जिसके रिजल्ट बता दिए थे, लेकिन दो और जो सीटें बाकी थी उनका भी रिजल्ट दोस्तों आ चुका है। मैं आपको बता दूं दोस्तों 23 सितंबर को होने वाले उपचुनाव के रिजल्ट आ चुके हैं। मैं आपको पहली सीट के बारे में बताऊं तो हमीरपुर से बीजेपी प्रत्याशी युवराज सिंह जो है 17,000 से ज्यादा वोटों से जीत चुके हैं। वहां पर सेकंड पार्टी यानी कि सेकंड दूसरे नंबर पर समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट रहे। वहीं अगर बात करें दूसरी सीट की जो थी दोस्तों पाला की सीट जो है केरल में आती, वहां पे लेफ्ट यानी कि लेफ्ट पार्टी ने वहां पे ये सीट जीती है 2000 वोटों के मार्जिन से। वहीं तीसरी सीट की बात करें तो दोस्तों तीसरी सीट जो कि काफी ज्यादा कांटे की टक्कर हुई वो थी छत्तीसगढ़ की दंतेवाड़ा। दोस्तों छत्तीसगढ़ की दंतेवाड़ा सीट की बात करें तो वहां पर दोस्तों कांग्रेस ने अपना परचम लहराया है। कांग्रेस ने कितने वोटों के मार्जिन से यानी कि ये सीट जीती है इसका अभी डिक्लेरेशन नहीं हुआ है, इसका कोई अभी पता नहीं, लेकिन ये कंफर्म हो गया कि वहां पे कांग्रेस पार्टी ने यानी कि जीत हासिल कर ली है। वहीं चौथी सीट जो थी त्रिपुरा की, दोस्तों त्रिपुरा की चौथी सीट पर मैं आपको बता दूं बीजेपी के साथ गठबंधन यानी कि बीजेपी ने ये सीट जीत ली है, यानी कि 4 में से 2 सीटें बीजेपी के खाते में और एक सीट कांग्रेस के खाते में और एक सीट जो है लेफ्ट पार्टी के खाते में चली गई है। ये रिजल्ट अभी अभी आ रहे हैं मेरे पास, तो मैंने आप लोगों को बताया। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज इसको लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।